Hello everyone, welcome back again to BSP science. नमस्कार आप सभी लोगों को, स्वागत है आप सभी लोगों का BSP Science में। CUET 2024 को लेकर के अब स्टूडेंट के मन में बहुत बड़ा डर बन गया है कि आप लोगों का रिजल्ट कैसा आने वाला है। अभी 29 मई को जैसे कि CUET 2024 के एग्जाम खत्म हो गए हैं यूजी कैटेगरी वाले बच्चों के। अब उसमें बहुत सारे बच्चों ने एग्जाम, लगभग साढ़े तेरह लाख बच्चों ने इस पेपर को दिया है, जो अलग-अलग ब्रांच के लिए, अलग-अलग कॉलेजेस के लिए उन्होंने फाइट की है और nta ने यही एग्जाम कंडक्ट कराया था। अब क्या ये इस रिजल्ट पर खतरा है, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे आज की इस वीडियो में। तो हे एवरीवन, मेरा नाम है punit rajput और आप लोग प्यार से मैं पुनीत सर, पुनीत भैया बुलाते हैं और स्वागत है आप सभी लोगों का आपके प्यारे से प्लेटफॉर्म BSP Science में। BSP Science एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को B.Pharma के सभी semester exam, entrance exam, D pharma के सभी सेमेस्टर एग्जाम, सभी ईयर वाइज एग्जाम की सबकी प्रिपरेशन कराता है अपनी मोबाइल एप्लीकेशन पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप लोगों को जो B.Pharma D.pharma करने जा रहे हैं तो BSP PHARMACY app आपके फोन में होना जरूरी है, क्योंकि वहां पर आपको संपूर्ण जानकारी और पूरा का पूरा कोर्सेज आप लोगों के लिए बनाए गए हैं। बात करते हैं आज के इस वीडियो के बारे में। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि लगभग 25 लाख बच्चों ने नीट 2024 का पेपर दिया था और नीट 2024 का रिजल्ट चोरी छुपे 4 तारीख को nta ने कर दिया रिलीज, जो कि रिजल्ट 14 जून को आने वाला था, वो रिजल्ट nta ने 4 जून को इलेक्शन वाले दिन कर दिया जारी और सोचा कि किसी का ध्यान इधर जाएगा नहीं, क्योंकि पूरे इंडिया में इलेक्शन का माहौल है। और इस बार रिकॉर्ड तोड़ बारिश करी है नंबरों की, किसने? nta ने, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने। nta ने क्या किया है, सिंपल सा 69 स्टूडेंट्स को सीधा 720 में से 720 नंबर दे दिए गए। वहीं पर ही कोई स्टूडेंट ऐसा भी है जिसके 718 नंबर है, 719 नंबर भी आई और 717 है, 716 नंबर है, ऐसे कुछ करके। तो ये पॉसिबल तो है नहीं। अब जिस बच्चे के 720 में 720 है उनको भी एम्स दिल्ली मिलना मुश्किल हो रहा है। क्या ये रिजल्ट सही है, क्या गलत है, ये बिल्कुल स्पष्ट तौर पर सामने रखा हुआ है। परंतु क्या है कि इस चीज को लेकर के जो CUET UG 2024 के बच्चे हैं उनके मन में भी एक डर बन गया है कि क्या हमारा रिजल्ट अच्छा आएगा और क्या हमारा रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट का कोई आइडिया नहीं लगा सकता है। यह रिजल्ट देखने के बाद में जो ये नीट का, नीट 2024 का जो रिजल्ट आया है और नीट 2024 का जो एग्जाम है वो भी nta ही कंडक्ट करा रहा था और CUET 2024 का एग्जाम भी nta ने ही कंडक्ट कराया है। तो मेरा आप लोगों से यही बोलना है कि आप लोग भी ये ना समझे कि नीट वाला स्टूडेंट कुछ हम लोगों से अलग है। नीट के री एग्जाम के लिए बार बार nta पर फोर्स बनाएं जितने भी स्टूडेंट्स हैं। क्यों? क्योंकि कि अगर जो CUET UG 2024 में भी यही हुआ तो फिर आप लोग क्या कर लेंगे। I hope कि सभी स्टूडेंट और सारे के सारे इंस्टीट्यूट जितने भी टीचर्स हैं सब इसमें एक साथ में आए और ब-, ब-, बच्चों का जो भविष्य खराब कर रहा है nta उसके लिए आवाज उठाए। क्योंकि कि अभी 25 लाख बच्चों के साथ में ये हुआ है, अभी 13.5 लाख बच्चे भी लाइन में खड़े हुए हैं, उनके साथ में भी ये चीज हो सकती है।
तो भाई इस चीज के लिए आप लोग बोलिए, nta को ट्वीट कीजिए, nta को मेल कीजिए, क्योंकि कि अगर जो nta इस चीज के लिए दारोमदार नहीं लेगा तो और कौन दारोमदार लेगा। तो अगर जो आप लोगों को भी अपने भविष्य की चिंता है तो आप लोग इस nta को ट्वीट कीजिए, मेल कीजिए। प्लस दूसरी चीज, अपनी आप लोग प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में या फिर जहां पर भी आपको जिस भी ब्रांच में एडमिशन लेना है, मेरा आपको ये सजेशन रहेगा कि प्राइवेट इंस्टीट्यूट में एक बारी अपना रजिस्ट्रेशन करा करके रख ले, अपनी सीट रिजर्व करके रख ले। क्यों? क्योंकि इस रिजल्ट के बाद में मुझे नहीं लगता कि CUET 2024 का भी रिजल्ट फेयर आने वाला है। आप लोगों ने देखा होगा इस रिजल्ट में भी, इस पेपर में भी क्या है कि कहीं पर बच्चों को पेपर लेट मिल रहे हैं, कहीं पर बच्चों के एग्जाम कैंसिल करके 29 तारीख को कर दिए गए हैं। और जैसे कि अब की बार नीट 2024 में हरियाणा के बच्चों ने क्या है ज्यादातर करके इन 720 में 720 रैंक लेकर के आए हैं, ऐसे ही मुझे लगता है CUET UG 2024 में दिल्ली वाले बच्चे करने वाले हैं, क्योंकि दिल्ली का एग्जाम 15 तारीख से कैंसिल करके 29 मई कर दिया गया था। शायद इसमें कोई साजिश हो, कुछ नहीं बोल सकते हैं अभी। मैं इसी वजह से आपको बोल रहा हूं कि आपको करना जो भी कोर्स है और आपका जो ड्रीम कॉलेज है, आप एंट्रेंस एग्जाम के चक्कर में ना पड़ के अभी के लिए एक बारी आप क्या है अपना प्राइवेट इंस्टीट्यूट में, बेस्ट इंस्टीट्यूट में अपनी सीट रिजर्व करा ले। ये मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी ताकि कि आपका साल खराब ना हो इन अथॉरिटी के चक्कर में पड़ के, इन अथॉरिटीज के चक्कर में पड़ के आपका साल खराब ना हो, इस चीज का आप लोग ध्यान रखें। मैं आप लोगों से यही बोलना चाहूंगा। और बाकी आप लोगों की कैसी राय है वो आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। और अगर जो आपको लगता है कि कुछ भी और कोई वीडियो इसके ऊपर आना चाहिए, एक डेडिकेटेड या फिर कोई भी अलग से वीडियो आना चाहिए, तो वो भी आप लोग बता सकते हैं। टिल then मिलता है आप लोगों से ऐसे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और मेरा सजेशन अगर जो आपको अच्छा लगा हो तो उसके लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया, नमस्कार, जय हिंद।